अस्सलाम वालेकुम। प्रीवियस लेक्चर के अंदर हमने एनिमल्स को सिमेट्री की बेस पर क्लासीफाई किया था और इस लेक्चर के अंदर हम एनिमल्स को body layers की बेस पर क्लासीफाई करके देखेंगे। सो, सबसे पहले समझ लेते हैं body layers क्या हैं। याद रखिए एनिमल्स एम्ब्रियोनिक स्टेजेस से होकर गुजरते हैं, स्पेशली जो शुरू के एम्ब्रियोनिक स्टेजेस हैं जैसे जाइगोट के बाद cleavage and then blastulation and then gastrulation and then so on. So ये जो शुरू के embryonic स्टेजेस हैं इनमें जो embryo के टिश्यूज़ होते हैं वो अपने आप को लेयर्स में अरेंज करना शुरू कर देते हैं, यानी सेल्स लेयर्स बना देते हैं। जो लेयर्स बनाते हैं इन लेयर्स को body layers कहा जाता है और इसका सेकंड नाम क्या है, germ layers. Body layers और germ layers, यानी कि जब embryo अपने आप को लेयर्ड में अरेंज कर दे, embryo के सेल्स अपने आप की लेयर्स बना दें, लेयर्स में तरतीब कर दें gastrulation के दौरान, तो इन लेयर्स को germ layers कहा जाता है। और ये तीन टाइप की होती हैं, ectoderm, mesoderm, endoderm. यानी सबसे ऊपर वाली लेयर ectoderm, सबसे नीचे वाली लेयर endoderm और इन दोनों के दरमियान जो सेल्स की अरेंजमेंट वाली लेयर है उसे mesoderm कहा जाता है। और फिर यही लेयर्स जो ऑर्गेनिज्म डेवलप हो रहा होता है एनिमल, उसके मुख्तलिफ टिश्यूज़, organs और सिस्टम बनाते हैं। जैसे कि ectoderm स्किन वगैरह की सिंथेसिस में ectoderm के सेल्स हेल्पफुल होते हैं, नर्वस सिस्टम बनाते हैं, mesoderm के सेल्स टिश्यूज़ वगैरह बनाते हैं, muscle tissue, bone tissue, endoderm के सेल्स गट लाइनिंग बनाते हैं, स्टोमिक और liver और lungs वगैरह। सो बहुत सारी ये चीज़ें हम डेवलपमेंट के दौरान स्टडी करेंगे। सो ये तीन लेयर्स बन जाती हैं, ठीक है, एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के दौरान। अब ये जो तीन लेयर्स हैं इनकी बेसिस पर एनिमल्स को दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। Number one diploblastic animals, number two triploblastic animals. यानी ऐसे एनिमल्स जिनकी एम्ब्रियोनिक स्टेजेस में दो लेयर्स बने वो कौन से होंगे, diploblastic animals. Di mean two, so blastic mean यानी ब्लेस्टुला के सेल्स अपने आप को दो लेयर्स में अरेंज कर दें तो ऐसे एनिमल्स कौन से होंगे, diploblastic एनिमल्स होंगे। और जब ब्लेस्टुला के सेल्स अपने आप को तीन लेयर्स में अरेंज कर दें तो ऐसे एनिमल्स कौन से होंगे, triploblastic एनिमल्स होंगे, ठीक है। सो diploblastic एनिमल्स में क्या होंगी, दो germ layers होंगी। कौन कौन सी, ectoderm एंड endoderm. देख लेते हैं, ये हमारे पास क्लीवेज लगने के बाद ब्लेस्टुला है। ब्लेस्टुला में क्या होता है, बहुत सारे सेल्स एक राउंड बॉल सी बना देते हैं। सो ये सेल्स आपको नज़र आ रहे हैं और सेल्स के दरमियान एक cavity होती है जिसे ब्लास्टोसील कहा जाता है। और ये जो सेल्स होते हैं ये बाहर बाहर अरेंज होते हैं फुटबॉल की तरह, अंदर जैसे हवा है तो यहाँ पर अंदर cavity है, बीच में फ्लूइड भी होता है। और ये जो बाहर के सेल्स हैं ये क्या हैं, ectoderm हैं, ठीक है। सो दिस इज़ ब्लेस्टूला। अब ब्लेस्टूला के सेल्स अरेंज करेंगे अपने आप को लेयर्स में। पहली लेयर तो अरेंज हो चुकी है। अब क्या होगा, पहली लेयर में से ही कुछ, अ, सेल्स अंदर को मूव करना, पिंच होना शुरू हो जाएंगे और न्यू सेल्स बनते जाएंगे और अंदर एक सेकंड, सेकंड लेयर बन जाएगी। ये आप जैसे देख सकते हैं सेकंड लेयर बन रही है। अच्छा, ये जो सेकंड लेयर बन रही है ये कौन सी होगी, ये अंदर वाली लेयर है तो ये कौन सी होगी, endoderm होगी। So this is ectoderm, this is endoderm. दरमियान की स्पेस क्या है, ब्लास्टोसील। अच्छा, ये जो अंदर वाले सेल्स हैं endoderm, इनके दरमियान की जो स्पेस है इसे नाम दिया जाता है archenteron, ठीक है। और जहाँ से ये पोर यानी होल स्टार्ट हो रहा है, endoderm अंदर को हुआ ना, यहाँ पर एक सुराख बन चुका है, सो इस पोर को ब्लास्टोपोर कहा जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आगे कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं जैसे प्रोटोस्टोम और ड्यूटोस्टोम, उनको समझने में ये पोर, अ, बहुत यूज़फुल होगा। सो आपने समझना है ये जो बाहर वाला जो पोर है, खाली एरिया है, होल है, इसे ब्लास्टोपोर कहा जाता है। Endoderm के अंदर का जो एरिया है उसे archenteron कहा जाता है। This is blastocoel, this is ectoderm and this layers of cell endoderm. So इसे मज़ीद मॉडिफाई करके अग-, अगर हम देखें तो ये आ गई ectoderm, ये अंदर वाली लेयर endoderm. तो ये एनिमल्स कौन से होंगे, ये diploblastic होंगे क्योंकि इनका gastrulation, अ, फेज के अंदर सिर्फ दो लेयर्स बनी हैं। तो आज़ान हो जाए तो यहाँ से आगे कंटिन्यू करते हैं। ओके, तो हम देख रहे थे कि ब्लेस्टूला के अंदर लेयर्स बनी हैं, एक आउटर लेयर जिसे ectoderm कहा जाता है, एक अंदर वाली लेयर जिसे endoderm कहा जाता है। सो जब ब्लेस्टूला में लेयर्स बन जाएं तो अब ब्लेस्टूला चेंज हो गया है, मॉडिफाई हो गया है इनटू gastrula. सो ब्लेस्टूला जब दो लेयर्स में अरेंज होके gastrula की फॉर्म में जाता है तो ऐसे एनिमल्स को क्या कहा जाता है, diploblastic एनिमल्स, क्योंकि इनकी gastrulation वाली स्टेज के अंदर सिर्फ दो body layers बनती हैं, ectoderm एंड endoderm. हो गया क्लियर। अच्छा, ऐसे कौन से एनिमल्स हैं जिनकी एम्ब्रियोनिक स्टेजेस के अंदर दो लेयर्स बनती हैं? ऐसे एनिमल्स हैं रेडियल सिमेट्री वाले एनिमल्स, यानी रेडियल सिमेट्री वाले जितने भी एनिमल्स हैं वो diploblastic हैं, उनके अंदर सिर्फ दो germ layers मौजूद होती हैं, ectoderm एंड endoderm. और इसकी एग्जांपल हमारे पास आ गई कोरल्स एंड जेलीफिश। और रेडियल सिमेट्री आप जानते हैं, प्रीवियस लेक्चर में हमने डिस्कस कर लिया है। ओके, अब हम चलते हैं triploblastic एनिमल्स की तरफ, यानी ब्लेस्टूला जब तीन लेयर्स में अरेंज हो जाए तो ऐसे एनिमल्स कौन से होंगे, triploblastic होंगे। सो ये सेम मैकेनिज्म होगा, जैसे ब्लेस्टूला अरेंज करेगा, अंदर वाली लेयर बनेगी, endoderm बनेगी। सो endoderm के दरमियान ये आ गई endoderm, ये आ गई ectoderm. Endoderm और ectoderm के दरमियान कुछ और सेल्स बनना शुरू हो जाते हैं। ये जो ब्लास्टोसील वाली cavity है, यानी ये ब्लास्टोसील है ना, cavity वाला जो एरिया है, इसमें mesoderm बनना शुरू हो जाते हैं और सेल्स बनना शुरू हो जाते हैं जिन्हें mesoderm कहा जाता है। सो यहाँ पर उसकी क्लियर डायग्राम है। ये बाहर वाली ब्लैक कलर की जो सेल्स की लेयर है इसे ectoderm कहेंगे हम। ये अंदर वाली जो लेयर है रेड कलर के सेल्स की, ये endoderm आ गई। सो इन दोनों layers के दरमियान एक और सेल्स की लेयर्स बन चुकी है जिसे mesoderm कहा जाता है। ग्रीन कलर में मैंने ड्रा कर रखी है। सो, बहुत ज़्यादा जो एनिमल्स हैं वो इस कैटेगरी में लाई करते हैं कि उनका ब्लेस्टुला मॉडिफाई होकर gastrulation में तीन लेयर्स बनाता है। सो, ऐसे एनिमल्स जिनकी gastrulation स्टेज के अंदर तीन body layers बने, तीन germ layers बने, ऐसे एनिमल्स कौन से होते हैं? triploblastic एनिमल्स होते हैं। और इसकी एग्जांपल क्या आ गई हमारे पास? bilateral symmetry वाले सारे एनिमल्स कौन से होंगे? triploblastic होंगे। यानी ऐसे एनिमल्स जिनको हम दो इक्वल हाफ में सिर्फ एक प्लान से डिवाइड कर सकते हैं उन्हें bilateral symmetry वाले एनिमल्स कहा जाता है। और ये bilateral symmetry वाले एनिमल्स किस प्रोसेस से होकर गुजरते हैं? triploblastic प्रोसेस से होकर गुजरते हैं, यानी एम्ब्रियोनिक स्टेजेस में तीन लेयर्स बनती हैं। एग्जाम्पल आ गई स्नैक्स, ह्यूमंस और बहुत ज़्यादा वैरायटी ऑफ ऑर्गेनिजम्स एनिमल्स इसके अंदर आते हैं। सो होपफुली आपको लेक्चर समझ में आया होगा। नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए मुझे इजाज़त दें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।